सभी दोस्तों का मेरा प्यार भरा नमस्कार। स्वागत है अपने चैनल Iamchandamama पर। और आज हम इस एपिसोड में देखने जा रहे हैं एक कहानी जिसका नाम है Vyapar main hod। तो चलिए चलते हैं कहानी की ओर। तो रोहन और भूषण उस शहर में प्रमुख व्यापारी थे। दोनों के बीच में तगड़ी होड़ थी। एक दिन एक युवक भूषण के पास आया। काम में तल्लीन भूषण ने थोड़ी देर के बाद सिर उठाया और उससे पूछा कि तुम कौन हो और किस काम से आए हो। तो उस पर उस बंदे ने बताया कि महोदय, मेरा नाम बालाजी है। रोहन जी के यहाँ नौकरी करता था। वे कम वेतन देते थे, इसलिए मैंने वहाँ काम छोड़ दिया। आपके यहाँ काम मिले तो करूँगा। तो इस पर भूषण ने पूछा कि इसका क्या भरोसा कि तुम यहाँ वेतन बढ़ाने की मांग पेश नहीं करोगे। तो इस पर बालाजी बोला कि वेतन पर्याप्त ना हो तो बाद में वेतन बढ़ाने की विनती करना कोई गलती नहीं है ना। तो बालाजी ने सब सविनय इस पर भूषण ने पूछा कि समझ लो अगर मैंने तुम्हें काम पर रख लिया तो इससे मुझे विशेष लाभ क्या होगा। तो इस पर बालाजी ने कहा कि आप क्या कहना चाहते हैं, मेरी समझ में नहीं आया। मेरे कहने का मतलब यह है कि मैं तुम्हें अगर मुझे तुम बता सको कि रोहन की व्यापार में की उन्नति के लिए क्या-क्या कदम उठाए जाते हैं या उनके दुकान में क्या-क्या कदम उठाए जा रहे हैं उसके बारे में और आदि। तो इस पर बालाजी ने कहा कि माफ कीजिए, मैं आपको तत्संबंधी विवरण नहीं दे सकता। वहां के राज अगर मैं बता दूंगा तो आप मुझे काम पर नहीं रखेंगे। तो इस पर भूषण ने पूछा कि तुम्हें ऐसा शक क्यों हो गया। तो इस पर बालाजी कहता है कि अगर आप पूछेंगे कि इसका क्या भरोसा कि तुम यहाँ की बात वहां ना बताओगे, ऐसा बालाजी ने कहा। तो इसका जवाब सुनते ही भूषण ठठाकर हंस पड़ा और कहा कि बालाजी, तुम्हारा उत्तर तुम्हारी अकलमंदी ही नहीं बताता बल्कि तुम्हारी ईमानदारी भी बताता है। मेरे और रोहन के बीच में होड़ है तो व्यापार में सिर्फ और व्यापार के विषयों में ही, ना काम करने वालों के विषय में। आ जाओ आ जाओ, लो संभालो ये वहिया और काम पर लग जाओ। तो ये थी दोस्तों अपनी कहानी Vyapar main hod, जो कि चंदा मामा पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। मिलते हैं अगले कहानी में एक नई एपिसोड पर। तब तक के लिए आपका चंदा मामा आपसे विदा लेता है। अगर आपने इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कीजिए ताकि आपको आगे की अपडेट्स मिले। धन्यवाद।